Hi, I am Aryan. आइए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने सीखा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। अब हम सीखने जा रहे हैं present continuous tense. Present continuous tense क्या है, किसे कहते हैं, आइए देखते हैं। किसी भी हिंदी वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, आए, उन सभी वाक्यों को Present Continuous Tense कहते हैं। जैसे मैं खा रहा हूँ, तुम जा रहे हो, वह पढ़ रहा है, सभी रहा वाले सेंटेंस Present Continuous Tense है। Present Continuous Tense में हमें दो चीज़ याद रखना है। एक, इसमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है जिसमें आईएनजी लगता है। जैसे जाना का इंग्लिश गो होता है, इसमें आईएनजी लगा देंगे, गोइंग हो जाएगा। और एक चीज़ आपको याद रखना है, इसमें is am are helping verb लगता है। क्या हेल्पिंग वर्ब लगता है? Is, M और आर। तो दोस्तों देख लेते हैं is am are कहाँ कहाँ लगाना है, यानी किन किन सब्जेक्ट के साथ is am are लगता है। मैं, मैं का इंग्लिश आई होता है और आई के साथ एम लगता है। ही, सी, वह होता है और नेम और इट, इन सब के साथ क्या लगता है? इन सब के साथ इज लगता है। यू मतलब तुम, वी मतलब हम और दे मतलब वे, इन सब के साथ आर लगता है। और एक से ज़्यादा नाम के साथ भी आर लगता है, जैसे राम और श्याम। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मेरा टॉपिक है Present Continuous Tense, जिसकी पहचान है रहा है, रही है, रहे हैं और रहे हो। और Present Continuous Tense बनाने का फॉर्मूला है, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद is am are, उसके बाद verb one plus I N G, verb में I N G और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो एक सेंटेंस लेते हैं, मैं जा रहा हूँ। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट मैं का आई हुआ, उसके बाद फॉर्मूला में देखेंगे is am are लगाना है, आई के साथ एम लगता है, एम लिख दिए। उसके बाद वर्ब लिखना है और उसमें I N G लगाना है। वर्ब क्या है? जाना। जाना का इंग्लिश क्या होगा? गो। गो लिख दिए, उसमें I N G लगा दिए, गोइंग। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, मेरा सेंटेंस बन गया I am going, मैं जा रहा हूँ का I am going. अब एक नहीं वाला सेंटेंस देख लेते हैं। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, उसके बाद is am are, उसके बाद नॉट, उसके बाद वर्ब प्लस I N G, उसके बाद ऑब्जेक्ट। मेरा सेंटेंस है मैं नहीं जा रहा हूँ। फॉर्मूला देखेंगे, सब्जेक्ट लिखना है, मैं का आई हुआ, उसके बाद is am are लिखना है, आई के साथ एम लगता है, लिख दिए। उसके बाद नहीं के लिए नॉट लगाना है, फॉर्मूला देखेंगे, नॉट लिख दिए। उसके बाद वर्ब प्लस I N G, जाना का गो, गो में I N G लगा दिए, गोइंग, और ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है। मेरा सेंटेंस बन गया मैं नहीं जा रहा हूँ, I am not going.
और बिना फॉर्मूला का आसान तरीके से नहीं वाला सेंटेंस बना सकते हैं। जैसे मैं जा रहा हूँ, इसका सेंटेंस बना I am going. मैं नहीं जा रहा हूँ, इसमें तीसरे नंबर पर नॉट लगाना है, I am और नॉट तीसरे नंबर पर और गोइंग। तो मेरा सेंटेंस बन गया, मैं नहीं जा रहा हूँ, I am not going. एक और सेंटेंस बनाते हैं, वह खा रहा है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, वह का ही हुआ, ही के साथ क्या लगता है फॉर्मूला देखेंगे, is am और are, is लिखेंगे, ही के साथ इज लगता है, इज लगा दिए। उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब लिखना है, वर्ब क्या है, खाना, खाना का ईट लिख दिए, उसमें I N G लगाना है, ईटिंग बन गया। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, मेरा सेंटेंस बन गया, वह खा रहा है, he is eating. और मेरा सेंटेंस हो वह खा रही है, खा रही इससे पता चल रहा है किसी स्त्री यानी महिला के लिए बोला जा रहा है, तो कुछ भी नहीं करेंगे, ही के जगह पर सी लगा देंगे, वह खा रही है, शी is eating. अब नहीं वाला बना लेते हैं, वह नहीं खा रहा है, कुछ नहीं करना है, तीसरे नंबर पर नॉट लगाना है, he is not eating. और अगर सेंटेंस हो वह नहीं खा रही है, शी is और तीसरे नंबर पर नॉट और eating, she is not eating. एक और सेंटेंस लेते हैं, राहुल पढ़ रहा है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट नाम का नाम ही होता है, राहुल लिख दिए। उसके बाद is am are लगाना है, एक नाम के साथ इज लगता है, इज लिख दिए। उसके बाद verb plus I N G, verb क्या है, पढ़ना, पढ़ना का क्या होगा, रीड, रीड में I N G लगा देंगे, रीडिंग। मेरा सेंटेंस बन गया, राहुल पढ़ रहा है, राहुल is reading. और मेरा सेंटेंस हो राहुल और अजय पढ़ रहा है, तो यहाँ फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट में नाम का नाम ही लिखा था, नाम लिख दिए राहुल एंड अजय। उसके बाद is am are लगाना है। मैंने आप लोग को इससे पहले बताया कि एक नाम के साथ इज और एक से ज़्यादा नाम के साथ आर लगता है। यहाँ क्या है, दो नाम है तो आर लगाएंगे, राहुल और अजय आर लिख देंगे, राहुल एंड अजय आर. उसके बाद पढ़ना का रीडिंग लिख दिए, मेरा सेंटेंस बन गया, राहुल और अजय पढ़ रहा है, Rahul and Ajay are reading. और अगर नहीं वाला बनाना हो, कुछ भी नहीं करना है, तीसरे नंबर पर नॉट लगा देना है। तो सेंटेंस है राहुल पढ़ रहा है, राहुल is reading, Rahul नहीं पढ़ रहा है, राहुल is not reading, मेरा सेंटेंस बन गया।
राहुल और अजय नहीं पढ़ रहा है, यहाँ भी कुछ नहीं करना है, तीसरे नंबर पर नॉट लगाना है। राहुल एंड अजय आर और तीसरे नंबर पर not reading. मेरा सेंटेंस बन गया, राहुल और अजय नहीं पढ़ रहा है, Rahul and Ajay are not reading. मेरा अगला सेंटेंस है, तुम सो रहे हो। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, तुम का इंग्लिश you हुआ, उसके बाद is am are लिखना है, यू के साथ आर लगता है, आर लगा दिए, उसके बाद वर्ब लिखना है, सोना का स्लीप में I N G लगाना है, I N G लगा दिए, स्लीपिंग। मेरा सेंटेंस बन गया, तुम सो रहे हो, यू आर स्लीपिंग. और अगर नहीं वाला बनाना है तो तीसरे नंबर पर नॉट लगाना है, तुम नहीं सो रहे हो, you are और तीसरे नंबर पर नॉट और sleeping, you are not sleeping. एक और सेंटेंस लेते हैं, हम आ रहे हैं। फॉर्मूला देखेंगे, सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट क्या हुआ, हम का वी हुआ, वी लिख दिए, उसके बाद is am are लगाना है, वी के साथ आर लगता है, आर लगा दिए, उसके बाद वर्ब में I N G लगाना है, आना का इंग्लिश कम होता है, उसमें I N G लगाना है, कमिंग, वी आर कमिंग. मेरा सेंटेंस बन गया, हम आ रहे हैं, वी आर कमिंग. और अगर नहीं वाला बनाना हो, कुछ भी नहीं करना है, तीसरे नंबर पर नॉट लगाना है, हम नहीं आ रहे हैं, वी आर और तीसरे नंबर पर not coming, we are not coming. Last वाला सेंटेंस देख लेते हैं, वे अंग्रेजी सीख रहे हैं। फॉर्मूला देखेंगे, फॉर्मूला में सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट वे का दे हुआ, दे लिख दिए, दे के साथ आर लगता है, आर लगा दिए, उसके बाद वर्ब लिखना है, सीखना का इंग्लिश लर्न होता है, उसमें I N G लगाना है, लर्निंग, they are learning. उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखना है, क्या सीख रहे हैं, अंग्रेजी, अंग्रेजी यहाँ ऑब्जेक्ट हुआ, यहाँ इंग्लिश लिख दिए, दे आर लर्निंग इंग्लिश, वे अंग्रेजी सीख रहे हैं, दे आर लर्निंग इंग्लिश. और अगर सेंटेंस हो नहीं वाला, वे अंग्रेजी नहीं सीख रहे हैं, तो कुछ भी नहीं करना है, तीसरे नंबर पर नोट लगा देना है हमेशा की तरह, तो यहाँ लगा देंगे they are not learning English. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोगों ने सीखा Present Continuous Tense का अफर्मेटिव सेंटेंस, मैं जा रहा हूँ, I am going. Negative sentence, मैं नहीं जा रहा हूँ, I am not going. अगले वीडियो में डब्ल्यू एच फैमिली वाले और इंटेरोगेटिव सेंटेंस सीखने वाले हैं, तो तब तक के लिए बाय। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और ये रहा आप लोग का होमवर्क, इसे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं।
लाइक करें, सब्सक्राइब करें।